हेलो साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? मैं अवधेश एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके अपने परिवार Exampur में। हम हैं Exampur कलम से क्रांति। एक बार आप सभी बच्चे जल्दी से हमारे साथ जुड़ जाइए। आज के सेशन को कंटिन्यू करेंगे और आज के सेशन में आपने पहले ही देखा होगा, आज हम लोग बात करने वाले हैं MIX QUESTION के बारे में। आज हम क्या बात करेंगे बच्चे? MIX QUESTION के बारे में। जो टॉपिक्स आपने पढ़े हैं ना, उन्हीं टॉपिक के क्वेश्चंस मैं आपको दिखाऊंगा, क्वेश्चन दूंगा आपके सामने, जो कि एसएससी के लेवल के एग्जाम के क्वेश्चन होने वाले हैं। एसएससी सीएचएसएल के, मतलब डीआरडीओ एमटीएस और एसएससी सीएचएसएल के क्वेश्चन का जो लेवल होता है वो लगभग एक जैसा होता है। एमटीएस हो या सीएचएसएल हो, दोनों का लगभग लेवल एक जैसा ही होता है। इसलिए हम लोग आज सीएचएसएल के कुछ क्वेश्चन करेंगे, MIX QUESTION करेंगे, एमटीएस लेवल के हिसाब से कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं। तो सारे बच्चे एक बार जल्दी से आप सभी बच्चे सेशन को, आ, सेशन में, आ, सेशन में जुड़ जाइए और जहां तक हो सके इस सेशन को फटाफट से सारे बच्चे शेयर कर दीजिए। आप सभी बच्चों का गुड इवनिंग, शुभ संध्या, नमस्कार आप सभी बच्चों को। एक बार जल्दी से आप सारे बच्चे जुड़ जाइएगा हमारे साथ और जहां तक हो सके सेशन को शेयर करिएगा, लाइक भी करिएगा अगर आपने अब तक लाइक ना किया हो क्लास को तो। बच्चा चलिए शुरू करें आज के सेशन की पहले क्वेश्चन की शुरुआत करेंगे। बहुत ही प्यार से, बहुत ही आराम से हम क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे ताकि हर क्वेश्चन आपकी समझ में भी है और अच्छे से आप बना भी पाए, चीजों को आसानी से आपसे होता चला जाए। बच्चे आज हम लोग बात क्या करने वाले हैं, MIX QUESTION के बारे में बात करने वाले हैं। बच्चा MIX QUESTION आपके सामने मैं लेके आया हूं। इन क्वेश्चन को आप देखेंगे और इनका जवाब आप करते हुए लास्ट में मुझे यह भी बताना आप कि टोटल कितने मार्क्स आपको मिल रहे हैं। जितने भी क्वेश्चन करेंगे हम लोग, 20 क्वेश्चन करें, 15 क्वेश्चन करें या 25 क्वेश्चन करें, जितने भी क्वेश्चन करेंगे इस क्वेश्चन में कितने मार्क्स आपको मिल पा रहा है ये मैटर करता है। आप मुझे लास्ट में बताना जरूर। और साथ में याद रखिएगा, एक क्वेश्चन आपने गलत किया ना तो इसके नेगेटिव मार्किंग भी 0.25 के हिसाब से आपके कटेंगे, ठीक है, 0.25 के हिसाब से, ठीक है बच्चा। तो आप ये मान के चलना कि आज आपको नेगेटिव नहीं करना है, हर क्वेश्चन को सही तरीके से डील करेंगे, हर क्वेश्चन को सही तरीके से बनाने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ साथ ही साथ हम ये भी कोशिश करेंगे कि जल्दी भी बने, ठीक है। मतलब एक्यूरेसी के साथ साथ टाइम भी मेंटेन करके आपको चलना है। नेगेटिव मार्किंग भी होगा, इसलिए एक क्वेश्चन गलत होगा उसका 0.25 मार्क्स कट जाएगा। मतलब मान लीजिए आपने दो क्वेश्चन बनाए, दो क्वेश्चन आपने बनाए, इसमें एक क्वेश्चन सही हुआ आपका और एक क्वेश्चन गलत हुआ, तो आपको जो मार्क्स मिलने चाहिए थे वो मिलने चाहिए थे, चूंकि आपने एक क्वेश्चन सही किया है तो आपको एक मार्क्स मिलने चाहिए थे, लेकिन एक क्वेश्चन आपने गलत भी कर दिया, इसलिए इसमें से 0.25 मार्क्स माइनस हो जाएंगे तो आपको केवल 0.75 मार्क्स रहेंगे, जो कि कहीं ना कहीं आपको पीछे लेके जा सकते हैं। इसलिए कोशिश आपको ये करनी है कि नेगेटिव मार्किंग ना हो, हर चीज को प्रॉपर तरीके से करने की कोशिश करनी है, कोई भी गलती आपसे ना हो, जो क्वेश्चन आपसे ना बने उसको स्किप करना बेहतर है, इसलिए स्किप कर दीजिएगा, गलतियां नहीं करिएगा, गलतियों की कोई गुंजाइश नहीं है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं बच्चे, भले ही आपके डीआरडीओ के एग्जाम में, DRDO MTS का जो एग्जाम होता है उस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग का कोई आ, ये नहीं है, कोई भी रूल रेगुलेशन नहीं है कि नेगेटिव मार्किंग होनी है, इसलिए मैंने यहां नेगेटिव मार्किंग रखा है ताकि आप अभी से ही एक्यूरेसी मेंटेन करना शुरू करें। एग्जाम में नहीं है तो क्या फर्क पड़ता है, हम अभी नेगेटिव मार्किंग लेके चलेंगे, तो हर चीज को सोच समझ के आराम से आप करने की कोशिश करना। चलिए पहला सवाल एक बार देखते हैं क्या दिया है। इस सवाल को आप बनाएंगे, इस सवाल का जवाब मुझे करके आप बताएंगे बच्चा। चलिए क्वेश्चन दिया हुआ है, in a code language possible is written as Q R U U D K G N, then how will be farewell written in the same language. तो इसी कोड भाषा में, इसी लैंग्वेज में आप फेयरवेल को कैसे लिखेंगे ये आपको बताना है। बहुत ही आसान सा सवाल है ये, एक बार आराम से चेक करके मुझे बताइए क्या इसका जवाब होगा। ठीक है बच्चा, चलिए बहुत बढ़िया। मैं एक काम करता हूं, इस क्वेश्चन के लिए मैं इसको लिख लेता हूं आपके सामने। ठीक है, जैसे क्या क्या लिखा हुआ है, possible, P O double S I B L E, possible. Possible का कोड क्या दिया गया है, तो Q R U U D K G N, D K G और एन यहां लिखा गया। हमें इसी बेसिस पे अगले वाले सवाल फेयरवेल का जवाब करना है। ठीक है, और ध्यान रखिएगा हर क्वेश्चन के लिए एक सर्टेन टाइम होगा जो कि 30 सेकंड का टाइम होगा। आपको 30 सेकंड के अंदर में इस क्वेश्चन का जवाब करके देना है, जिसमें से लगभग 15 सेकंड से 20 सेकंड तो निकल चुके होंगे। कर लिया बच्चा? ओके, चलिए मैं बताता हूं, देखिएगा। अगर इसको इसके साथ कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे, O का प्लेस 15 होता है, 15 में अगर हम 2 जोड़ देंगे तो 17 आ जाएगा जो कि Q का प्लेस होता है। P का प्लेस 16, 16 में 2 जोड़ने पे 18 आ जाएगा जो कि R का प्लेस होगा। फिर इसी तरीके से S का प्लेस 19, 19 में 2 जोड़ने पे 21 आएगा और 21 होता है U का प्लेस। मतलब ये कि दो दो के पेयर में ये चीजों को ऑल्टरनेट तरीके से रखने की कोशिश कर रहा है। दो दो के पेयर में ये लेटर्स को अपोजिट करके, मतलब लेटर में प्लस टू करके उसको अपोजिट करके लिख रहा है। जैसे यहां इसका अपोजिट ये कर दिया, इसका अपोजिट ये कर दिया, तो इसका भी अपोजिट कर देगा, इसका भी अपोजिट कर देगा। देखिए करके ई का पांच, पांच में दो जोड़ने पे कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा जो कि जी का प्लेस होता है। एल का बारह प्लस दो चौदह, एन का प्लेस होता है। मतलब आपने देखा ना, यहां सब में क्या हो रहा है, प्लस टू हो रहा है और क्रॉस कर दिया जा रहा है, दोनों को एक दूसरे से क्या कर रहा है, क्रॉस कर रहा है। सेम उसी तरीके से अगर हम फेयरवेल का कोड निकालना चाहेंगे, फेयरवेल का कोड निकालना चाहेंगे आप, तो ए का कोड वन, इसमें अगर हम दो जोड़ देंगे तो तीन आ जाएगा, जो कि सी का प्लेस होता है। एफ का प्लेस कितना होता है? एफ का प्लेस छह होता है, छह दो आठ, एच आ जाएगा। तो सी एच तो सब में दिख रहा है ऑप्शन नंबर दो के अलावा, तो दो को मैंने कट कर दिया, बाकी सारे ऑप्शन सही हैं। आर का प्लेस अठारह, अठारह में दो जोड़ने पे बीस आ जाएगा, जो कि टी का प्लेस होता है। ई का पांच, पांच दो सात, तो R H sorry C H G T इसका आंसर आएगा, जो कि मुझे दिख रहा है इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, बाकी दो जगह तो कहीं ना कहीं कॉमन है। तो एक काम करते हैं, अब इसमें सिर्फ हम उन्हीं को चेक करेंगे जो डिफरेंट आपको दिखे। तो C H G T G Y, C H G T G Y सब में कॉमन है, सिर्फ आखिरी वाले दो लेटर को हमें चेक करना है। तो आखिरी के दो लेटर को जब चेक करेंगे, एल का प्लेस बारह, बारह दो चौदह, और फिर एल का प्लेस बारह दो चौदह, तो एन एन आना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो जिस बच्चे ने ऑप्शन नंबर सी इसका जवाब किया, बेशक आपने एक मार्क्स तो आराम से गेन कर लिए, बहुत ही आसानी से बन जाएगा। अब अगले वाले क्वेश्चन में हम क्या करने वाले हैं, टाइमर मैं आपके सामने लगाने वाला हूं, ठीक है। उस टाइमर के बेसिस पे आप इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे, लेकिन एक सेकंड का मुझे आप वक्त दीजिए, मैं इसको पहले ठीक कर लेता हूं, ठीक है बच्चा। एक सेकंड मुझे दीजिएगा, मैं पहले एक बारी टाइमर वाला सेट कर लेता हूं, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। <clears throat> चलिए, जितने बच्चों ने अभी इसका आंसर, अभी इस वाले सवाल का जवाब ऑप्शन नंबर तीन किया था, उन सभी बच्चों का जवाब बेशक सही था। अब हम लोग बढ़ेंगे आगे और बात करेंगे अगले क्वेश्चन के बारे में जो आपके सामने मैं अभी लगा रहा हूं, ठीक है बच्चा। एक सेकंड का मुझे वक्त दीजिए और चलिए ओके बच्चा, देखते हैं अगला सवाल क्या है। पहले क्वेश्चन देख लीजिए, फिर आपके पास टाइमर भी सेट होगा, उस टाइमर के बेसिस पे आप आंसर करेंगे। मैं इतना तो टाइम आपको दूंगा कि आप आराम से क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, उसके बाद हम लोग टाइमर सेट करेंगे ताकि इस क्वेश्चन को हम अच्छे से कर पाए। क्वेश्चन क्या दिया है? Select the option figure which contain figure X embedded in it as its part, rotation is not allowed. यहां पे इज लिखा हुआ है, यहां 18 नहीं है, 18 को थोड़ा ठीक कर दीजिएगा। रोटेशन is not allowed लिखा हुआ है, रोटेशन अलाउड नहीं है, रोटेशन अलाउड नहीं है। तो आपको बताना है कि ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है, इस वाले डायग्राम में, इस वाले डायग्राम में कौन सा डायग्राम, इन चारों डायग्राम में कौन, किस में ये वाला डायग्राम हिडन है। एक बार मैं इसको थोड़ा सा और जूम कर लेता हूं, रुक जाइए। चलिए बच्चा अब देखते हैं, ये क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार चेक करके बताइएगा। चलिए आपके पास केवल 20 सेकंड का वक्त होगा अभी से, थोड़ा फास्ट करने की कोशिश करिएगा आप, ठीक है। 20 सेकंड है। ये डायग्राम इन चार में से किसी एक ऑप्शन में छिपा हुआ है, तो किस एक ऑप्शन में ये डायग्राम हिडन है ये आपको बताना है। बहुत ही आसान सवाल है, बहुत ही सरल सवाल है, आप आराम से चेक करिए, बन जाएगा आपसे।
चलिए बच्चा टाइम ओवर, अब मैं बताऊंगा, देखते हैं। देखो अगर इस डायग्राम को आप चेक करते हैं तो सबसे पहली बात तो ये कि ये लाइन ऐसा आना चाहिए ना, ऊपर की तरफ जाना चाहिए लाइन, तो इस वाले में तो ऊपर की तरफ जा ही नहीं रहा, तो ये गलत है। और पहली बात ये भी कही गई थी क्वेश्चन में क्या कि रोटेशन अलाउड नहीं है, घुमा नहीं सकते हम चीजों को, बस वैसे ही हमें चेक करना पड़ेगा। अब देखिए अगर ऑप्शन नंबर हम आ, आ, दूसरे वाले ऑप्शन को चेक करें, जैसे मान लीजिए इसके जस्ट नीचे में ये वाला ऑप्शन, अगर मैं इसको चेक करके देखूं तो देखिए कैसे होगा, ये यहां से यहां ऐसे कह सकते हैं, फिर ये लाइन ऐसे आ रहा है, फिर ये लाइन ऐसे यहां ऐसे आ जाएगा, फिर ये ऊपर चला जाएगा और इस तरह से एक लाइन बना देगा। मतलब अगर देखेंगे तो ये वाला जो डायग्राम है, ये डायग्राम ऑप्शन नंबर तीन में बहुत ही अच्छे से, बहुत ही बढ़िया से एम्बेडेड है, थोड़ा सा हिडन है। तो मैंने कहा ना ये टॉपिक हिडन वाला ही है, तो इस वाले क्वेश्चन में हिडन फिगर को ही फाइंड करना है और ये कॉम्प्लेक्स होता ही है थोड़ा सा, थोड़ा सा इसको ये कंफ्यूज करने के लिए आपको देता ही है और ऐसा ही फिगर आपको मिलेगा एग्जाम में भी। चलिए आपके लिए केवल तीस सेकंड का वक्त है बच्चा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। Select the word pair in which the two word are related in the same way as they are, as are the two word in the following word pair. मतलब जिस तरह से फोसाइल का संबंध है पेलेंटोलॉजी के साथ, जिस तरह से फोसाइल्स का संबंध है किसको, किसके साथ, पैलेंटोलॉजी के साथ है, जीवाश्म का संबंध जीवाश्मिका के साथ है, वैसे ही इन चार में से किस एक ऑप्शन का संबंध दूसरे वाले ऑप्शन के साथ होगा, मतलब दूसरे वाले वर्ड के साथ होगा, किन एक ऑप्शन में पहले वर्ड का संबंध दूसरे वाले वर्ड के साथ होगा। तो ये आसान सवाल है, बस इसके लिए नॉलेज का होना जरूरी है। अगर आपको चीजों के बारे में पता है, आप जानते हैं कि कैसे इन्हें बनाया जाता है, तो मेरा विश्वास करिए आपको कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में नहीं होगी। देखिए मैं बताता हूं जीवाश्मिका क्या है। देखो फोसाइल्स और पैलेंटोलॉजी की लॉजी की बात की जाए तो जीवाश्मिका जो है ना, जीवाश्मिका विज्ञान का वो हिस्सा है जिसमें हम फोसाइल्स के बारे में पढ़ते हैं या जीवाश्म के बारे में अध्ययन करते हैं। तो जीवाश्म के बारे में मतलब जीवाश्म, जीवाश्म के बारे में, इसके बारे में जिस चीज में हम अध्ययन करते हैं वो जो पार्ट है उसको हम जीवाश्मिका कहते हैं, पैलेंटोलॉजी कहते हैं। उसी तरीके से हम बॉटनी में किस चीज का अध्ययन करते हैं, बॉटनी में प्लांट्स का हम अध्ययन करते हैं। बॉटनी मतलब क्या होता है, वनस्पति विज्ञान। तो वनस्पति विज्ञान में हम किस चीज के बारे में जानते हैं, तो पादप्स के बारे में जानते हैं, प्लांट्स के बारे में, पौधों के बारे में जानते हैं। तो पौधों के बारे में अध्ययन को हम बॉटनी कहते हैं। उसी तरीके से पैलेंटोलॉजी किसका अध्ययन कराता है, फोसाइल्स का अध्ययन कराता है, मतलब जीवाश्म का अध्ययन कराता है। ऑप्शन नंबर तीन, सॉरी ऑप्शन नंबर चार इस सवाल का जवाब हो गया। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर चार, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूं और चूंकि ज्यादा छोटा हो गया ये। अब देखिएगा बच्चे, आपके पास टाइम है केवल 30 सेकंड का, जल्दी करके बताइए। नीचे दी गई आकृति श्रृंखला में अगले स्थान पर आने वाली आकृति को चुनें, मतलब which diagram can replace the question mark in the given figure. इस फिगर में हमें क्वेश्चन मार्क की जगह पे डालना है किसी एक डायग्राम को जो इसको रिप्लेस कर पाए। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, अच्छे से चेक करिए और सोच समझ के, जल्दबाजी नहीं करनी है। तीस सेकेंड is Not less less time, ये इनफ टाइम है आप कह सकते हैं ऐसे किसी भी सवाल के लिए जिसमें 27 सेकंड तो हो गए हैं। चलिए बच्चे अब मेरी बारी है, मैं बताऊंगा इस क्वेश्चन को एक बार करके देखते हैं। देखना, सबसे पहली बात तो ये, इस डायग्राम में आप गौर करेंगे तो जितने भी डायग्राम आपको दिख रहे हैं इन सभी डायग्राम में एक स्क्वायर बॉक्स है, उस स्क्वायर बॉक्स के अंदर में एक सर्कल है और एक छोटा सा स्क्वायर है। अब देखिए सर्कल की अगर बात की जाए, सर्कल में लेफ्ट साइड वाला कलर्ड है, राइट साइड वाला ब्लैंक है। अगले वाले में क्या हुआ, राइट साइड वाला कलर हो गया, लेफ्ट साइड वाला ब्लैंक हो गया, इसका जस्ट अपोजिट, मतलब इसका what mirror image यहां बन गया, फिर इसका मिरर इमेज यहां बन गया ना, हर बार मिरर इमेज बन रहा है, मतलब ये राइट था तो इस बार लेफ्ट हो गया, और जो ब्लैंक था वो लेफ्ट में था तो ये राइट में चला गया। अगले वाले में क्या होगा, जो सर्कल बन के आएगा उसमें ये जो डायग्राम बना होगा उसमें कलर्ड वाला हिस्सा कहां होगा, अभी लेफ्ट में तो अब किस में चला जाएगा, राइट में कलर्ड वाला हिस्सा चला जाएगा। यहां पे कलर्ड वाला हिस्सा जाना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर ए में आपको दिख सकता है, तीन में दिख सकता है, चार में दिख सकता है, दो तो कभी भी इसका जवाब नहीं हो सकता। क्लियर है? मतलब या तो एक या तीन या चार इसका जवाब होगा। अब सिर्फ इतने से हमारा आंसर नहीं आएगा, हमें क्या करना पड़ेगा, छोटे से स्क्वायर बॉक्स को भी फाइंड करना पड़ेगा कि इसका रोटेशन कैसा हो रहा है। तो रोटेशन में देखेंगे तो पहले ये ऊपर था, ये यहां से नीचे आ गया, इस वाले प्लेस पे आ गया, चलो ठीक है। अगले वाले में ये इस वाले प्लेस से इस वाले प्लेस पे चला गया, ये भी सही है। अब अगले वाले में क्या होगा, ये इस वाले प्लेस से ऊपर चला जाएगा ना, तो ऊपर में डायग्राम कौन कौन सा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर एक दिख रहा है, ऑप्शन नंबर चार दिख रहा है, तीन नंबर तो कभी इसका जवाब नहीं हो सकता। अब हम एक काम करेंगे, ऑप्शन नंबर एक और चार में हमारा आंसर कोई एक है, हम ये बात जान रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों में डिफरेंसेस ढूंढने की कोशिश करेंगे, इन दोनों में भिन्नताएं क्या हैं, अल, अलगाव क्या है, ये हमें सोचना है। पहले ऑप्शन में, चौथे ऑप्शन में क्या कोई चीज डिफरेंट आपको दिख रहा है? भाई साहब ये क्या बात हो गई, इन दोनों में तो कुछ डिफरेंट है ही नहीं। हाँ देखिए डिफरेंट ये हो जाएगा बच्चे, देखिए मैं बताता हूं, ऑप्शन नंबर एक और ऑप्शन नंबर चार को अगर गौर से आप देखेंगे तो सब कुछ सेम है। इसमें डिफरेंस किस चीज का है, डिफरेंस है ये जो स्क्वायर बॉक्स आपको दिख रहा है फर्स्ट वाले ऑप्शन में, इस स्क्वायर बॉक्स में आधा हिस्सा कलर तो है इसका, लेकिन इसका जो नीचे वाला बॉर्डर है ना ये थोड़ा सा ज्यादा मोटा है रेस्पेक्ट टू अदर फिगर्स। इनमें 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 इन सबों की बात करें तो इसकी तुलना में ये जो नीचे वाला हिस्सा है ये ज्यादा मोटा कलर्ड किया गया है, जबकि यहां पे जैसा होना चाहिए था परफेक्ट वैसा ही साइज आपको दिख रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर चार इसका जवाब होगा। सिर्फ इस लाइन की वजह से, चूंकि ये थोड़ा सा मोटा लाइन है नीचे में, इस वजह से ये डिफरेंट हो जाएगा, अलग कर देंगे। अदरवाइज दोनों में लगभग सब कुछ सेम था, तो इसका आंसर एक या चार में से कोई एक हो सकता था, लेकिन थोड़े से बदलाव की वजह से इसका जवाब ऑप्शन नंबर चार आ गया। अगला सवाल देखते हैं क्या है। तीस सेकंड आपके पास है, आप ट्राई करिए, बनाइए इस सवाल को।
A plus B means A is sister of B, A plus Hindi English दोनों में लिखा गया है। A minus B means A is son of B, A Guna B means A is the husband of B, and A divide B means A is the mother of B. अब आपके सामने एक छोटा सा एक क्वेश्चन है, जल्दी से ये सब क्वेश्चन टाइम लगना नहीं चाहिए, तुरंत बन जाना चाहिए। जैसे ही आप देखो ये क्वेश्चन बनना शुरू हो जाना चाहिए आपसे, क्योंकि आपने हर टॉपिक को खूब अच्छे से पढ़ा है। जहां तक मैं विश्वास रखता हूं कि आपने अच्छे से पढ़ा है तो आराम से आप कर लेंगे। चलिए बच्चा, टाइम तो ओवर हो गया, अब मैं बताऊंगा, देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। देखो इस वाले क्वेश्चन में दिया क्या गया है, एक क्वेश्चन है अगर P plus Q divide C minus D minus L गुना J हो इसमें, तो J का Q से क्या संबंध है? J का Q से पूछ रहा है, तो मैंने कहा था ना जहां से लगा होता है ये दूसरे वाले लोग को बोलता है, तो Q क्या कहेगा J को, ये हमें बताना है। तो Q यहां है, ये कहेगा J को। तो हमें सबसे पहली बात तो ये कि J के बारे में J का जेंडर पता होना चाहिए कि J का जेंडर क्या है, J मेल है या फीमेल है। तो एक बार चेक करके देखते हैं। हमें Q से J जाना है, J के बारे में पता होना चाहिए कि J जेंडर क्या है, J का प्लस है या माइनस है, ये हमें पता होना चाहिए। Q डिवाइड C, तो डिवाइड का मतलब क्या दिया है, डिवाइड का मतलब यहां दिया है mother, A is mother of B, मतलब Q is mother of what, C। C minus D, minus का मतलब क्या दिया है बच्चा, तो माइनस का मतलब दिया है A बेटा है B का, मतलब C is son of D, C D का बेटा है। A माइनस बी का मतलब क्या है, A is son of B, मतलब C is son of D, C D का बेटा है। तो C अगर बेटा है इसका मतलब ये Q का भी बेटा है और D का भी बेटा है, तो दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे, हस्बैंड वाइफ हो जाएंगे। जिनमें Q वाइफ है तो D हस्बैंड हो जाएंगे, ठीक है। D माइनस एल का मतलब क्या दिया है, D इज माइनस का मतलब होता है बेटा, D is son of L, D L का बेटा है। तो अब बताइए D अगर L का बेटा होगा तो L तो यहां आ जाएंगे, L का बेटा D हो गया, लेकिन L पापा है कि मां है ये पता नहीं है। और लास्ट में दिया L गुना J, गुना का मतलब क्या होता है बच्चे, गुना का मतलब होता है husband, L is husband of J, L J के पतिदेव हैं, तो अगर L J के पति हैं इसका मतलब ये हुआ कि J क्या हो जाएंगी, वाइफ हो जाएंगी। तो अब बताइए C अपने पापा के, C के पापा कौन है, D है, C अपने पापा के, क्वेश्चन क्या था, सॉरी क्वेश्चन था तो J का Q से क्या संबंध है, अच्छा सॉरी Q यहां और J यहां, तो बताइए Q और D हस्बैंड वाइफ है और D के मम्मी कौन है, J है, तो Q अपने हस्बैंड के मां को क्या कहेंगे, तो Q अपने हस्बैंड के मां को मदर इन लॉ, मतलब सास, सास नहीं है ये सास है, ध्यान रखिएगा, सास कहेंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। क्लियर है? मुझे समझाने में थोड़ा टाइम भले ही लग जाए, लेकिन आपसे टाइम नहीं लगना चाहिए, आपका क्वेश्चन जल्दी बनना चाहिए, ये जरूरी है, क्योंकि एग्जाम मैं नहीं आप देने जाएंगे बच्चे। तो मैं अगर समझा रहा हूं, अगर मैं बनाना चाहूं तो जल्दी बना सकता हूं, लेकिन चूंकि समझाना है आपको इसलिए आप हर चीज को आराम से समझते जाएंगे। मुझे टाइम लगे तो आप ये कंपैरिजन मत करना कि सर आपको तो बहुत टाइम लग रहा है, मुझे तो इससे कम टाइम लग रहा है, तो ये मुझे समझाना पड़ रहा है इसलिए मुझे थोड़ा ज्यादा टाइम लग रहा है, ठीक है। बाकी आपको टाइम कम ही लगना चाहिए। इस क्वेश्चन के लिए केवल मैं आपको पंद्रह सेकंड दूंगा, only fifteen seconds you have from now.
चलिए बच्चों, मेहनत का सफलता से वैसा ही संबंध है जैसा अपराध का संबंध डॉट डॉट से है। तो किस कोई भी बंदा अगर मेहनत करता है तो मेहनत से क्या मिलती है? उसे सफलता मिलती है। मेहनत करने से, आप भी मेहनत करेंगे सफलता आपको जरूर मिलेगी, आज ना कल सफलता मिलेगी जरूर, ये श्योर एंड सर्टेन है। वैसे ही अपराध का संबंध किससे? अगर अपराध करेंगे तो क्या होगा? अपराध कोई आदमी करता है तो उसको इनाम नहीं मिलता, पुलिस ले जाती है, पुलिस थोड़ी ना मिलता है, पुलिस का नौकरी थोड़ी ना मिल जाएगा उसको। सोसाइटी, समाज में इज्जत बढ़ जाएगी क्या उसकी? ऐसा कभी नहीं हो सकता। समाज में अगर इज्जत बढ़ जाए तो हर बंदा, आज मैं भी चोरी कर लूं समाज में इज्जत बढ़ जाएगी मेरी। क्या होगा अगर मैं चोरी करूंगा या मैं अपराध करूंगा तो मुझे सजा मिलेगी। अपराध के अपराध जो करते हैं अपराधी सजा के हकदार होते हैं, उन्हें सजा मिलती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, बहुत ही अच्छा सवाल है और मैं उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक भी आपने पढ़ा है, आराम से आप क्वेश्चन कर पाएंगे। चलिए बच्चा अगला सवाल आपको बताना है, इस सीरीज को अगर हम पूरा करना चाहें तो इस सीरीज को पूरा करने के लिए हमें ब्लैंक वाली जगह पे कौन-कौन से लेटर्स रखने चाहिए। आपके सामने चार ऑप्शन है, आप आराम से देखिए, सोचिए, बताइए। इस क्वेश्चन के लिए मैं पूरा का पूरा तीस सेकंड आपको दे सकता हूं। अगर मैं गलत नहीं हूं तो मैंने इसके तरीके बता रखे हैं पहले से कैसे इन क्वेश्चंस को हम कर सकते हैं। टाइम तो ओवर हो गया, लेकिन चलो पांच सेकंड दस सेकंड और एक्स्ट्रा ले लो, आप बनाओ इस क्वेश्चन को। देखिए बच्चों, चलिए मैं बताता हूं, देखिएगा। ऐसे क्वेश्चन को बनाने का मैंने तरीका बहुत सारा बताया था, जिनमें एक तरीका यह था कि आप इस क्वेश्चन को इनके ऑप्शन के आधार पर बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं बच्चे? ऑप्शन के आधार पर। ऑप्शन में सेम प्लेस पे कौन सा लेटर ज्यादा बार आया है, जो लेटर जितनी ज्यादा बार आएगा उसके सही होने की चांसेस उतनी ही ज्यादा होगी, जिसको हम मेजॉरिटी भी कहते हैं। मैट्रिक्स जो कल परसों दो तीन दिन पहले मैंने हमने मैट्रिक्स पढ़ा है, उस मैट्रिक्स में भी मैंने मेजॉरिटी मेथड आपको बताया था, जिसमें हम ऑप्शन के हिसाब से चेक करते थे। देखिएगा इस पहले ऑप्शन में पहले वाले प्लेस पे टी है और बाकी सब जगह क्यू है, तो क्यू के सही होने के चांसेस थोड़ी ज्यादा मानी जाएगी, मतलब ऑप्शन नंबर एक गलत माना जाएगा। फिर देखेंगे इसमें दूसरे प्लेस भले ही गलत हो गया, लेकिन चेक हमें इसमें भी करना पड़ेगा। डी डी डी, यहां बी, यहां पे बी है, बाकी तीन जगह डी है, तो डी की चांसेस ज्यादा है, इसलिए बी वाला गलत माना जाएगा। सी डी सी सी, तीन जगह सी है, एक जगह डी है, तो हम इसको गलत मान के चलेंगे। तो सही जवाब क्या आ रहा है हमारा? तीन ऑप्शन तो गलत हो गए, तो सही जवाब क्या आ रहा है? ऑप्शन नंबर तीन। अब ऑप्शन नंबर तीन को हम बिठा के देखते हैं। यहां मैंने क्यू बिठा दिया, फिर यहां मैंने डी बिठा दिया, यहां मैंने सी बिठा दिया, यहां बी, यहां एन, यहां सी और यहां सी। अब देखते हैं कैसे बनेगा। देखो अगर मैं इसको कुछ ग्रुप में डिवाइड करता हूं, जैसे मैंने इन सभी लेटर्स को चार चार के ग्रुप में डिवाइड किया, तो देखिए क्या बनेगा, टी सी क्यू एम बनेगा, फिर B C D, B C D N बनेगा, फिर टी सी क्यू एम बन रहा है ना, देखो टी सी क्यू एम रिपीट कर रहा है ना बार बार, फिर बी सी डी एन आना चाहिए तो बी सी डी एन आ रहा है, फिर टी सी क्यू एम आ रहा है, फिर बी सी डी एन आ रहा है। मतलब ये कि T C Q M B C D N का जो सीरीज है B C D N का जो सीरीज है बच्चे ये बार बार रिपीट हो रहा है। हमारा आंसर इस क्वेश्चन से आ गया, क्या आ गया? ऑप्शन नंबर तीन is our right answer. अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल मैं आपके सामने लगा रहा हूं, एक बार चेक करके बता। नंबर नाइन आपके सामने। चलिए आपके लिए इस क्वेश्चन के लिए केवल तीस सेकंड है, बनाइए इस क्वेश्चन को। एक बार जल्दी से चेक करके बता दीजिएगा क्या आपका जवाब बन गया। चलिए बच्चा करके देखें। ओके, इस क्वेश्चन में तो काफी टाइम दे दिया मैंने आपको। क्वेश्चन है, एक ही पासे के तीन अलग अलग स्थितियां दिखाई गई हैं। पासे के छह फलक पर एक से लेकर छह बिंदु है। जब निचले फलक पर एक बिंदु होगी तो ऊपर के फलक पर कितने बिंदु होंगे? मतलब सिंपली क्वेश्चन यह है कि एक के अपोजिट में कौन सा नंबर आएगा। अब देखिए मैं बताता हूं कैसे करते हैं। आपको मैंने पढ़ाया है, खूब अच्छे से पढ़ाया, तो आराम से आप जाके आ, देख सकते हैं। अगर आपने नहीं क्लास की है पहले वाली तो आप जाके देख सकते हैं, अदरवाइज मैं आपको समझा दूंगा। ठीक है, अभी देखिएगा बच्चे, दोनों में कॉमन हमें चेक करने की आवश्यकता है। दोनों में कॉमन एलिमेंट क्या है ये चेक करते हैं। देखते हैं, जैसे आ, किसी भी दो डाइस को ले लीजिए, जैसे मान लीजिए इन दो डाइस को मैंने ले लिया या इन दो डाइस को, किसी भी दो डाइस के बीच में कंपैरिजन करिए और हमें एक के सामने निकालना है। तो बताइए जरा सा, देखिए जैसे बताओ इन दो डाइस में कितने एलिमेंट कॉमन है? तो इन दोनों डाइस में केवल एक एलिमेंट कॉमन है। कौन सा एलिमेंट कॉमन है? तो इन दोनों में कॉमन है सिक्स। तो जो सिक्स कॉमन है ना, वहां से क्लॉकवाइज चलेंगे ना, मैंने बताया था ना क्लॉकवाइज चलना होता है, तो यहां से सिक्स टू वन आ जाएगा और यहां से क्या आ जाएगा, सिक्स फाइव थ्री आ जाएगा, सिक्स फाइव थ्री। तो बताइए वन के सामने क्या निकल के आ गया? वन के सामने थ्री, हमारा आंसर आ गया ऑप्शन नंबर थ्री। क्लियर है? Option number three is our right answer. काफी समय मैंने दे दिया, चूंकि आसान भी सवाल था इसलिए मेरे ख्याल से ज्यादा दिक्कत आपको नहीं हुई बनाने में।
ये क्वेश्चन तो भाई साहब बहुत ही आसान है, कतई आसान सवाल, आराम से करिए। आपके पास केवल 15 सेकंड का टाइम है इस क्वेश्चन के लिए। जल्दी करके बताइए बच्चा क्या इसका जवाब होगा। बना लिया बच्चा? चलिए करके देखें इस क्वेश्चन को, समझिएगा। कौन सा ऐसा डायग्राम है जो कुकुम्बर, स्पीसीज एंड फूड को सबसे अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करता है? खीरा, मसाले और खाना को। तो खाना के अंदर में खाना, खीरा भी एक खाने का आइटम है और मसाले का भी हम इस्तेमाल खाने में ही करते हैं, इसलिए खीरा के अंदर, सॉरी, खाने के अंदर में दोनों आइटम हम आराम से ड्रॉ कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर 3 is our right answer. अगला सवाल एक बार देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने लगा दिया, एक बार चेक करो, देखो 30 सेकंड आपके पास है। सीरीज का क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा सवाल है, एक बार चेक करके मुझे बताइए इस सवाल का क्या जवाब आएगा बच्चा। कर लिया बच्चा? देखिए मैं बताता हूं। अच्छा सॉरी, इसमें तो मैं टाइमर देख ही नहीं पाया, कोई बात नहीं, देखते हैं करके। देखिएगा 15 क्या क्या क्वेश्चन दिया गया है, 15, 43, 83, 137, 207। हमें निकालना है नेक्स्ट टर्म क्या होगा इसका, ये निकालना है। तो 15 से जाओगे 43, कितने का डिफरेंस है? 15, 20, 10, 30, 5, 35, 8, 43, 28 का डिफरेंस है। यहां कितने का डिफरेंस है भाई? तो इनके बीच में 43 से जाएंगे 83, तो 40 का डिफरेंस है। इसके बीच में कितने का डिफरेंस है? 83, 7, 90, 10, 100, 17 और 37, 10, 47 से 56। इनके बीच में कितने का डिफरेंस है? 37 और 50, 37, 60, 37, 70, 37, 30, 30, 30, 70, 100, 207, 70 का डिफरेंस है। इनके बीच का डिफरेंस देखिए 28, 12, 40, 40, 16, 56, 56, 14, 70, तो बारह, सॉरी, बारह दो चौदह, यहां चौदह हो जाएगा, यहां सोलह है, सॉरी मैंने उल्टा लिख दिया। चालीस दस पचास, सॉरी एक सेकंड रुको जरा सा देखें तो मुझे एक बारी, ये एक बार फिर से करूंगा। अट्ठाईस दो तीस दस चालीस, बारह का डिफरेंस है। चालीस दस पचास छह छप्पन, सोलह का डिफरेंस है। छप्पन चार साठ दस सत्तर, चौदह का डिफरेंस है। ये क्या बात हो गई भाई, एक सौ सैंतीस प्लस सत्तर बराबर दो सौ सात है ना, तिरासी प्लस एक मुझे देखें तो क्वेश्चन फिर से यार, ये क्या प्रॉब्लम हो गई। अरे यार वही तो मैं सोच रहा हूँ क्या दिक्कत हो गई यार इस क्वेश्चन में। देखो मैं ठीक करता हूँ, रुक जाओ जरा सा। तुम लोगों ने बताया भी नहीं यार ये क्वेश्चन कहाँ गड़बड़ कर रहा था, मैं कैलकुलेशन में ही गड़बड़ हो रहा था। देखिए ठीक करके देखते हैं एक बार फिर से, एक बार समझना बच्चे। इस क्वेश्चन में 15 से गए 43 कितने का डिफरेंस है, 28 का डिफरेंस है। 43 से गए 83 कितने का डिफरेंस है, 43 40 40 80 3 83, 40 का डिफरेंस है। तिरासी से गए सैंतीस तो कितने का डिफरेंस है, 3 4 7 और 8 5 13, चौवन का डिफरेंस है, ठीक है। फिर सैंतीस से गए 70 तो कितने का डिफरेंस हो गया, 70 का, सैंतीस दो सौ सात के गए 70 का डिफरेंस हो गया। अट्ठाईस बारह चालीस, चालीस दस पचास चार चौवन, चौवन छह साठ दस सत्तर, सोलह का बारह चौदह सोलह, तो अब कितने का डिफरेंस होगा, अठारह का। सत्तर अठारह कितना होता है, अट्ठासी, तो दो सौ सात, दो सौ सात में अट्ठासी हम जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ पंचानवे ना, two ninety five is our right answer, option number D is our right answer. Clear है, मतलब इनके डिफरेंस के डिफरेंस के डिफरेंस के हिसाब से हमारा आंसर आ रहा था। अगला सवाल देखते हैं, बारह नंबर सवाल क्या दिया गया। क्वेश्चन के लिए केवल आपके पास बीस सेकंड का वक्त है, जल्दी बताइए। मिरर इमेज या वाटर इमेज का क्वेश्चन मुझे दिख रहा है ये वाला, ये तो मिरर का क्वेश्चन है। अगर दर्पण को दी गई आकृति के दाईं ओर रखा जाए तो आकृति की सही दर्पण छवि को चुने। हमें बताना है सही दर्पण छवि क्या होगी। इसके राइट साइड में दाएं तरफ इसके मिरर को रखा गया, मिरर इमेज निकालना है, वाटर इमेज नहीं, ध्यान रखिएगा। बीस सेकंड होने को है, एक्चुअली हो गए बीस सेकंड, अब मैं बताऊंगा, देखिएगा। ये मिरर है तो एफ का जो इमेज बनेगा वो तो ऐसा बनना चाहिए, तो ये वाला तो कभी सही नहीं होगा क्योंकि इसमें एफ का वाटर इमेज दिख रहा है। ये सही लग रहा है, ये सही लग रहा है, ये कभी सही नहीं हो सकता। इन दोनों में अब डिफरेंस चेक करेंगे। मैंने बताया था ना मिरर इमेज जब मैंने पढ़ाया था तो मैंने बताया था आपको कि ऐसे क्वेश्चन को बनाते वक्त एक बात ध्यान रखना है कि एक आध ऑप्शन तो वैसे ही कट जाएगा, जो बचे हुए ऑप्शन है उनमें हमें डिफरेंस ढूंढना है। तो इन दोनों में डिफरेंस देखते हैं, किसका डिफरेंस है, क्यू का ही तो डिफरेंस आपको दिख रहा है। क्यू का डिफरेंस देखिए, क्यू का जब हम वाटर इमेज बनाएंगे, क्यू यहां है, सॉरी इसका मिरर इमेज बनाएंगे तो क्यू का मिरर इमेज ऐसा बनना चाहिए। तो ये ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, इसमें क्या है, लाइन जो है ना वो अपोजिट डायरेक्शन में चला गया तो गलत हो जाएगा। तीन नंबर ऑप्शन गलत हो जाएगा। सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चा, option number B is our right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले सवाल पे।
बहुत ही आसान सा सवाल है, सारे सवाल बहुत ही आसान है, आप आराम से करते जाइए, आपसे बनता चला जाएगा, आपको मजा भी आएगा क्वेश्चन करने में। जब आपसे बनना शुरू होगा ना बच्चे, आप ही में से कुछ बच्चे मुझे कह रहे थे कि सर पहले ये टॉपिक समझ नहीं आता था तो नहीं बनाते थे, बहुत दिक्कत होती थी, अब जब समझ में आ गया है तो बनाते हैं तो मजा आता है और मन करता है खूब बनाए इस टॉपिक को, ऐसा होता है। तो करना पड़ेगा इस तरीके से। आपके प्रैक्टिकल चीजों में, प्रैक्टिकल लाइफ में प्रैक्टिस को लाना बहुत जरूरी है। जब तक आप किसी चीज में प्रैक्टिस नहीं करेंगे यू कांट हैंडल एनीथिंग। इसलिए जरूरी क्या है कि पहले आप इस चीज को हैंडल करें, प्रैक्टिस का होना बहुत ही जरूरी है। चलिए बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही टेढ़ा सवाल है, मैं इसके लिए अभी से भी आपको 30 सेकंड दे सकता हूं। अगर आप इस क्वेश्चन को करना चाह रहे हैं तो करिए। मैंने कहा ना बच्चे पहले आपसे, गलतियां कहीं से भी इग्नोर नहीं की जाएंगी, गलतियां कहीं से भी क्षमा लायक नहीं है, गलतियां एकदम मत करेगा, एकदम सोच समझ के जवाब करेगा, अच्छे से जवाब करेगा बेटा। ओके चलिए अब मैं बताऊं इस क्वेश्चन को आपको। देखो इस क्वेश्चन में कैसे हो रहा है, समझिएगा चीजों को। अगर हम फर्स्ट वाले नंबर को थर्ड वाले नंबर के साथ ऐड कर दें, मतलब 94 में अगर हम 82 ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 4 2 6 9 8 17, 176। और देखिए जो बीच वाला नंबर है, अगर इस नंबर से हम 176 में डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 4 बार में कट जाएगा। 4400 कितना होता है, 176 होता है। सेम हमें ऐसा ही लॉजिक ढूंढना है जिसमें पहले और थर्ड नंबर को हम अगर ऐड कर दें और बीच वाले नंबर से डिवाइड कर दें तो जो रिजल्टेंट आएगा वो 4 के बराबर आना चाहिए। देखते हैं करके किस किस सवाल में इसका जवाब आ पाएगा। देखिएगा, जैसे अगर आप देखेंगे इन सबको चेक करना पड़ेगा, सबको चेक करेंगे तो लास्ट वाला जो ऑप्शन है जिसमें 48 और 76 दिया हुआ है, इन दोनों को चेक करके, वैसे देखो एक तरीका मैं बताता हूं, जैसे हमने देखा क्या कि पहले और लास्ट वाले को ऐड करने पे जो नंबर आएगा उसमें हम बीच वाले से डिवाइड करेंगे तो 4 आ जाएगा। अब देखिए पहले और लास्ट वाले को डिवाइड करो तो 8 6 14, और इसमें अगर 4 से गुना करेंगे हम 68 में, बीच वाला नंबर जो उसमें 4 से गुना करेंगे तो क्या लास्ट में 4 आ पाएगा? नहीं आ पाएगा। जैसे इस वाले में 94 में, अरे रुको मैं मुझे बताने दो, अच्छे से बताने दो पहले। देखो बच्चे, अगर आप इन दोनों नंबर को जोड़ेंगे, इन दोनों के एक काम करो लास्ट वाले डिजिट को जोड़ के देखो तो 4 प्लस 2 बराबर 6, और 44 का अगर हम 4 गुना करेंगे तो 4 चौके 16, लास्ट में 6 आएगा, ये बात तो तय है, समझ आ गया। उसी तरीके से 4 प्लस 2 बराबर 6 हो गया, और इसका अगर हम 4 गुना करें, अंठावन के लास्ट लेटर में 8 है, उसका 4 गुना करने पे कितना जाएगा, 8 चौके 32, ये और ये मैच नहीं कर रहा तो ऑप्शन नंबर 1 तो कभी जवाब नहीं होगा। 8 प्लस 6 बराबर 14, मतलब लास्ट में चार आ गया। और अगर हम इसको चार से मल्टीप्लाई करेंगे अड़सठ को तो चार अठे बत्तीस, दो आएगा, ये भी मैच नहीं कर रहा। अगर आठ को आठ के साथ हम मल्टीप्लाई करें तो जोड़ दे कितना आएगा सोलह, और चालीस में अगर कितनों चार से गुना करेंगे तो लास्ट में तो जीरो ही आएगा, इसलिए ये भी मैच नहीं करेगा। इसमें देखेंगे आठ छह चौदह, लास्ट में चार आ गया, और इकतीस का चार से गुना करेंगे तो लास्ट में चार आ जाएगा, तो ये मैच कर रहा है ना, ऑप्शन नंबर डी इसका परफेक्ट जवाब हो जाएगा। आप अगर चाहें तो इसको पूरा चेक भी कर सकते हैं, वैसे इसकी आवश्यकता तो नहीं है, आप इस क्वेश्चन में ये लॉजिक इस्तेमाल कर सकते हैं। बस देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, चौदहवां क्वेश्चन है, a figure of transparent sheet with a pattern is given below. Figure out from amongst the four options as to how the pattern would appear when the transparent sheet is folded at the dotted line. मतलब ये क्वेश्चन किस चीज का है, तो ये क्वेश्चन आपके पेपर फोल्डिंग कटिंग से, क्वेश्चन पेपर फोल्डिंग कटिंग का है। आप देख रहे होंगे क्वेश्चन को, आपके पास 20 सेकंड का वक्त है, आप बनाइए इस question. You have only 20 seconds, so you have to solve this question under 20 second, जिसमें 7 सेकंड तो आपने निकल आ, अब तक निकल गए। जहां पे पैटर्न आपको दिख रहा है डॉटेड लाइन का, वहां से इसको मोड़ा गया है। मोड़ने के बाद ये कैसा दिखेगा ये आपको बताना है। देखिए पेपर फोल्डिंग कटिंग में ही तो होता है, इसको मोड़ेंगे, राइट साइड से लेफ्ट की तरफ मोड़ेंगे, तो राइट साइड से लेफ्ट की तरफ मोड़ने पे क्या होगा, ये जो सर्कल आपको दिख रहा है ओवल टाइप का, ये इसके साथ मर्ज हो जाएगा ना, इस लाइन के साथ मर्ज हो जाएगा। तो जो ओवल के साथ सर्कल आपको दिख रहा है उसमें, ओवल के साथ जो सर्कल दिख रहा है उसमें एक लाइन आना चाहिए। ओवल वाला जो सर्कल दिख रहा है आपको यहाँ पे ओवल, इसमें ये लाइन आना चाहिए। जब ये जाएगा इधर तो ये लाइन इसके साथ मर्ज हो जाएगा ना यहाँ पे, तो ये लाइन यहां आना चाहिए। इस वाले में लाइन दिख रहा है, इस वाले में तो लाइन ही नहीं दिख रहा तो गलत हो जाएगा। इस वाले में लाइन दिख रहा है, इस वाले में लाइन दिख रहा है। अब इन तीनों में हम डिफरेंस ढूंढेंगे और उसके बेसिस पे हमारा आंसर हम फाइंड करेंगे, ठीक है। तो पहली बात तो आप ये देखिए बच्चा, इस वाले क्वेश्चन में आप गौर करोगे अगर ढंग से तो आप देखना ये जो स्क्वायर बना है इसके अंदर जो चार लाइंस आपको दिख रहे हैं वो चारों लाइन आप मतलब कॉर्नर से जुड़े हुए नहीं है, कॉर्नर से जुड़े हुए चारों लाइंस नहीं है। तो आ, मतलब ये कि ऑप्शन नंबर चार तो कभी इसका जवाब होगा नहीं क्योंकि इसमें चारों कॉर्नर से जुड़ा हुआ है। मतलब इसका जवाब क्या हो सकता है, तो या तो ऑप्शन नंबर एक हो सकता है या ऑप्शन नंबर दो हो सकता है। और दोनों में डिफरेंस अगर हम ढूंढे तो इसमें जो स्क्वायर रेक्टेंगुलर बॉक्स दिया अंदर में, इसका नीचे वाला कलर है, ऊपर ब्लैंक है, यहां पे ऊपर कलर है नीचे ब्लैंक है, उल्टा है ना। तो अब बताइए जब इसको हम पलटेंगे ऐसे तो ऊपर कलर है तो ऊपर ही कलर रहेगा ना, ऊपर में कलर होना चाहिए जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिख रहा है। हाँ, आप अगर ये कह रहे हैं कि सर इस डायग्राम में तो ये जो लाइन है ये लाइन तो इसके साथ ऐड है, तो इसको थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक आप समझ लीजिए और कोई बात नहीं है। ये चारों लाइन इस स्क्वायर बॉक्स के कॉर्नर से हटा हुआ माना जाएगा क्योंकि और कोई ऑप्शन इसके करीब भी नहीं आ पा रहा, इसलिए option number D, option number B इसका सही जवाब होगा। और मैंने कहा भी था ना बच्चे आपसे कि ऐसे क्वेश्चन को बनाते वक्त आप एक बात ध्यान रखिएगा कि जो सबसे ज्यादा प्रोबेबल होगा वो हमारा आंसर होता है, ना कि कोई दूसरा। अगला सवाल, केवल 30 सेकंड आपके पास अभी से है। अगला और आज के सेशन का आखिरी सवाल है, एक बार चेक करके बताइए।
उस विकल्प को चुने जो तीसरे अक्षर समूह से उसी तरह संबंधित है जैसे दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है। जैसे आरडीपीसी का संबंध किसके साथ है? एनएचएलजी के साथ है। तो प्लेस अगर याद है आपको तो बस दिख जाएगा, दिख गया होगा आपको अब तक। आरडीपीसी का संबंध एनएचएलजी के साथ है। बन गया, देखिए मैं बताता हूं। आरडीपीसी को एनएचएलजी लिखा गया है ना, कैसे करेंगे? आर का प्लेस 18, इसमें 4 माइनस करिए 14 आ जाएगा एन का प्लेस, ठीक है। यहां डी का प्लेस 4, इसमें 4 जोड़ दीजिए, इसमें 4 माइनस कर दीजिए, 16 में से 4 गया तो 12, और 3 प्लस 4 बराबर 7 जी का प्लेस हो गया। मतलब एक बार माइनस 4 फिर प्लस 4 करना है। देखते हैं आगे करके। एस का प्लेस 19, 19 में हम क्या करेंगे, 4 माइनस करेंगे तो कितना जाएगा 15, किसका प्लेस होता है ओ का। के का प्लेस 11, 4 जोड़ना है, 15 ओ का प्लेस होता है। डी का प्लेस 4, 4 में 4 माइनस करना है ना, तो डी का प्लेस 4 भी होता है, या इसी का प्लेस हम 30 भी कह सकते हैं। 30 में से 4 माइनस करने पे 26 आ जाएगा जो कि जेड का प्लेस होता है, या 4 में से 4 माइनस करने पे 0, 0 का मतलब क्या, जेड हो गया। जी का प्लेस 7, 7 में 4 जोड़ना है क्या आ जाएगा 11 आ जाएगा। तो ओ ओ जेड के इसका आंसर आएगा। ओ ओ जेड के कहीं है, एस का 19, 19 में से 4 माइनस किया 15 आ गया। भाई साहब ये तो गलत दिया हुआ है। के का 11 4 15, 15 मतलब ओ, ठीक तो है। ओ ओ जेड के होना चाहिए था यार, ये तो वाई के दिया है, गलत दिया है। डी का प्लेस 4 हो गया, 4 में 4 माइनस किया तो 1 माइनस किया सी, 2 माइनस किया बी, 3 माइनस किया ए, 4 माइनस किया जेड आना चाहिए था, जेड ठीक है। इस वाले क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर 2 इसका जवाब हो सकता है, लेकिन यहां पे थोड़ी सी मिस्टेक है कि इसने वाई डाल दिया है। यहां पे होना क्या चाहिए था, ओ ओ जेड के होना चाहिए था। सारे ऑप्शन तो वैसे ही दिख रहे हैं, एक को चेंज करने पे हमारा आंसर आ जाएगा। यहां पे मुझे लगता है कि ओ होना चाहिए था, ओ ओ जेड के ऑप्शन नंबर 3 में होना चाहिए था, ठीक है। क्यों गलती से यहां मिसप्रिंट है, ठीक कर लिया बच्चों, ठीक है, ओके। चलिए अब मुझे चलिए बच्चा, तो ये क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए रहा। मिलेंगे अगली वाली क्लास में, तो इस क्वेश्चन का मैं आपको जवाब भी करके बताऊंगा, ठीक है। अगली वाली क्लास में आप ऑफलाइन कमेंट बॉक्स में मुझे आके जरूर बताना कि आपने कितने मार्क्स गेन किए और इसका जवाब एक्सप्लेनेशन के साथ क्या है, ठीक है बच्चे। मिलते हैं अगली वाली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है बच्चे, जय हिंद, जय भारत।